हेलो, आज हम लोग कर रहे हैं अपना विजन टेस्ट mock test जो हम लगा रहे थे पहला क्वेश्चन फोर्टी वन से आज फिफ्टी तक देखेंगे। देखिए क्या होता है ना, अगर आप एग्ज़ाम के लास्ट टाइम में ये टेस्ट लगाएंगे तो अगर आप उनका पूरा एक्सप्लेनेशन पढ़ते हैं, सब करते हैं, तो करीब पाँच से छः घंटे लास्ट में इसी में एक टेस्ट लगाने में बर्बाद हो जाते हैं दिन के। तो अब आप पहले से लगाने शुरू कर दीजिए, भले ही थोड़े क्वेश्चन लगाइए, ट्वेंटी फाइव या थर्टी या फिफ्टी, जितना भी आप कर सकते हैं, तो आप पहले से स्टार्ट कर दीजिए तो आपके लास्ट तक ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। और अगर आप दो तीन कोचिंग्स के लगा सकते हैं तो भी ठीक है, है ना। तो हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, यदि कोई विदेशी राजक्षेत्र भारत का भाग बन जाता है तो यह निर्दिष्ट करने की शक्ति कि उस विदेशी राजक्षेत्र के लोग भारत के नागरिक होंगे निहित है। ए राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में, बी उच्चतम न्यायालय में, सी केंद्र सरकार में, डी संसद में। तो जो हमारा क्वेश्चन फोर्टी वन है उसका हमारा आंसर है सी केंद्र सरकार में। यदि कोई विदेशी राज्य भारत का भाग बन जाता है, मान लीजिए कोई दूसरी भूमि है जो भारत का भाग बन जाती है, तो भारत सरकार उस राज्य के लोगों में से में ऐसे व्यक्तियों को निर्दिष्ट करती है जो भारत के नागरिक होंगे। तो देखिए अगर कोई जगह को भारत के के पार्ट में मिला लिया जाता है तो वहाँ रहने वाले लोग हैं वो भी भारत के नागरिक होंगे, ये केंद्र सरकार हमारी तय करती है। ठीक है, ऐसे व्यक्ति अधिसूचित तिथि से भारत के नागरिक बन जाते हैं। उदाहरण के लिए जब पांडिचेरी भारत का भाग बना तब भारत सरकार ने नागरिकता अधिनियम 1955 के तहत नागरिकता पांडिचेरी आदेश 1962 जारी किया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 42, अनुच्छेद 17 अस्पृश्यता का उन्मूलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है? पहला, यह अस्पृश्यता और किसी भी रूप में उसके आचरण का उन्मूलन करता है। दो, अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता को परिभाषित किया गया है। तीन, यह अधिकार केवल राज्य के विरुद्ध उपलब्ध है। चौथा, इसे सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 द्वारा लागू किया गया है। तो नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। तो पहला एक और दो, केवल एक और चार, केवल दो तीन चार या केवल चार। तो देखिए फोर्टी टू का जो हमारा आंसर है वो बी है, केवल एक और चार सही है। तो क्वेश्चन में बोला गया था आर्टिकल सेवेंटी जो है हमारा, जिसमें अस्पृश्यता का उन्मूलन है, ठीक है, उसके संदर्भ में कौन सी कथन सही है? तो पहला था ये अस्पृश्यता और किसी भी रूप में उसके आचरण का उन्मूलन करता है, तो ये सही है। आर्टिकल सेवनटीन में कहा गया है कि अस्पृश्यता का अंत किया जाता है और उसका किसी भी रूप में आचरण निषेध किया जाता है, मतलब कैसे भी अगर आप ये अस्पृश्यता करते हैं तो वो निषेध है। सेकंड में दिया गया था हमें कथन में कि अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता को परिभाषित किया गया है, तो वो सही नहीं है। अस्पृश्यता को संविधान में परिभाषित नहीं किया गया है, लेकिन न्यायपालिका के विभिन्न निर्णयों में इसके अर्थ का विस्तार किया गया है। तो हमारा कथन दो इसलिए सही नहीं है क्योंकि देखिए जो हमारा संविधान है उसमें अस्पृश्यता को, अस्पृश्यता क्या है उसको बताया नहीं गया है, डिफाइन नहीं किया है, लेकिन न्यायपालिका के विभिन्न निर्णय जो होते हैं केसेस, उनमें क्या है इसके अर्थ का विस्तार किया गया है। जो हमारा कथन तीसरा था वो ये अधिकार केवल राज्य के विरुद्ध उपलब्ध है, ये सही नहीं है। ये अधिकार राज्य और निजी व्यक्ति दोनों के विरुद्ध उपलब्ध है। मतलब अगर निजी व्यक्ति भी कुछ ऐसा करता है छुआछूत तो उसके खिलाफ भी है, राज्य के खिलाफ भी है। सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 में इसके लिए अनेक प्रावधान हैं।
जो कथन फोर्थ है, इसे सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 द्वारा लागू किया गया है तो वो सही है। तो आर्टिकल 17 में केवल यह कहा गया है कि अस्पृश्यता से उपजी किसी निर्योक्ता को लागू करना अपराध होगा जो विधि के अनुसार दंडनीय अपराध होगा। सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 में उसके लिए विस्तृत प्रावधान है, तो फोर सही है। तो फोर्टी वन का हमारा आंसर सी था और फोर्टी टू का हमारा आंसर बी था, ठीक है, वन नॉट फोर सही है। इसके बाद हम क्वेश्चन फोर्टी थ्री देखते हैं। प्राय सुर्खियों में रहने वाला डार्क जीनोम संदर्भित करता है ए डीएनए के उन भागों को जिसके बारे में हमें न्यूनतम जानकारी और जिनके जैविक कार्यों के बारे में अधिक जानकारी नहीं है। बी कठोर वातावरण जिस समुद्र के नीचे उच्च दाब की स्थितियों में रहने वाले सूक्ष्म जीवों की डीएनए को। सी डीएनए के उन अनुक्रमों को जिन्हें अनुवांशिक अभियांत्रिकी के द्वारा बदला गया है। डी जानवरों के संरक्षित शवों में पाए गए अप्रभावित डीएनए को। तो हमारा जो क्वेश्चन फोर्टी थ्री है उसका आंसर ए है, यानी कि हमें कथन में दिया हुआ था कि डीएनए के उन भागों को जिनके बारे में हमें न्यूनतम जानकारी और जिनके जैविक कार्यों के बारे में अधिकतम जानकारी नहीं है उसे डार्क जीनोम कहते हैं। हाल ही में वैज्ञानिकों ने ऐसे विकसित क्षेत्रों की खोज की है जो हमारे जीनों के बाहर डीएनए में प्रोटीन को कूटबद्ध करते हैं। ये जीन सिजोफ्रेनिया या द्विध्रुवी विकार से संबंधित है, ठीक है, जो लोगों के जीवन पर गहरा प्रभाव डाल सकते हैं। पारंपरिक रूप से जीन के रूप में परिभाषित क्षेत्रों के बाहर इन डीएनए को डार्क जीनोम के रूप में जाना जाता है। ये ऐसे जीन प्रोटीन हैं जिनके जैविक कार्यों के बारे में बहुत कम जानकारी है और जिनके विश्लेषण के लिए उपकरण सीमित जैसे एंटीबॉडी है। इस प्रकार ये सटीक औषधि पहल पर प्रतिकूल प्रभाव डालता है। तो ठीक है, डार्क जीनोम ऐसे याद कर लीजिए जिनके बारे में कम जानकारी है। तो क्वेश्चन जो फोर्टी थ्री है उसका आंसर हमारा ए था। अब क्वेश्चन फोर्टी फोर देखते हैं। राज्य लोक सेवा आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, आयोग के आधे सदस्य एस सी, एस टी और ओबीसी वर्गों के व्यक्ति होने चाहिए। बी, जो हमारा एस पी एस सी है के सदस्यों को संबंधित राज्य के राज्यपाल द्वारा हटाया जा सकता है। उपयुक्त कथनों में से कौन से सही हैं? एक, दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना तो दो। तो हमारा जो क्वेश्चन फोर्टी फोर है उसका आंसर डी है, ना तो एक ना तो दो। क्यों? देखिए जो राज्य लोक सेवा आयोग होता है आ, में एक अध्यक्ष और अन्य सदस्य होते हैं, ठीक है, एक अध्यक्ष और अन्य सदस्य होते हैं जिनकी नियुक्ति संबंधित राज्य के राज्यपाल द्वारा की जाती है। तो राज्यपाल इनकी नियुक्ति करता है। संविधान में आयोग के सदस्यों की संख्या को निर्दिष्ट नहीं किया गया है, बल्कि इस संबंध में निर्णय को राज्यपाल के विवेक पर छोड़ दिया गया है। अब इनकी संख्या क्या होगी सदस्यों की, वो राज्यपाल डिसाइड करेगा। इसके अतिरिक्त आयोग की सदस्यता के लिए कोई योग्यता निर्धारित नहीं है, सिवाय इसके कि आयोग के आधे सदस्य ऐसे व्यक्ति होने चाहिए जिन्होंने भारत सरकार किसी राज्य सरकार के अधीन कम से कम दस वर्षों तक पद धारण किया हो। संविधान आयोग के सदस्य और आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की सेवा की शर्तों का निर्धारण करने के लिए करने के लिए भी राज्यपाल को अधिकृत करता है। तो कथन एक सही नहीं है।
कथन एक इसलिए सही नहीं है क्योंकि उसमें बोला गया था कि आयोग के आधे सदस्य S C S T O B C वर्गों के होने चाहिए। यहाँ पर दिया गया है कि जो आधे सदस्य वो ऐसे व्यक्ति होने चाहिए जिन्हें भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन कम से कम वो दस वर्ष तक कोई पद पर हो, ठीक है। तो संविधान आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की सेवा शर्तों का निर्धारण करने के लिए भी राज्यपाल को अधिकृत करता है। ये सब राज्यपाल डिसाइड करेगा कि उनकी क्या सेवा शर्तें होंगी। सेकंड कथन था कि एस पी एस सी के सदस्यों को संबंधित राज्य के राज्यपाल द्वारा हटाया जा सकता है। तो यद्यपि स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के अध्यक्ष और सदस्यों को राज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाता है, किंतु उन्हें केवल राष्ट्रपति द्वारा ही पद से हटाया जाता है, ठीक है। तो राज्यपाल इन्हें नहीं हटा सकता, अगर राष्ट्रपति मतलब राष्ट्रपति इन्हें हटा सकता है। राष्ट्रपति उन्हीं आधारों और रीति से उन्हें हटा सकता है जिन आधारों और रीति से वह यूपीएससी के अध्यक्ष और किसी सदस्य को हटाता है, ठीक है। तो कथन दो भी हमारा सही नहीं है, तो इसमें ना तो एक ना तो दो, डी आंसर था वहाँ। तो हमारा फोर्टी फोर जो था क्वेश्चन, उसका आंसर डी था। अब देखते हैं फोर्टी फाइव, निम्नलिखित में से कौन सी आयोग समिति ने भाषा को राज्य के पुनर्गठन के मानदंड के रूप में स्वीकार किया है? पहला धर आयोग, दूसरा जेवीपी समिति, तीसरा फजल अली आयोग। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। केवल एक, केवल एक और दो, केवल तीन या केवल दो और तीन। तो इसका आंसर हमारा सी है। देखिए जो धर आयोग और जेवीपी समिति थी, दोनों ने राज्यों के पुनर्गठन में भाषाई आधार को खारिज कर दिया था। मतलब कि अगर राज्य के बनाने में भाषा को आधार बनाया जाए, लैंग्वेज के आधार पर स्टेट बनाया जाए, इस बात को खारिज कर दिया था। फजल अली के आयोग ने व्यापक रूप से भाषा को राज्यों के पुनर्गठन के मानदंड के रूप में स्वीकार किया था। तो फजल अली आयोग ने इसको स्वीकार किया था, लेकिन इसने एक भाषा एक राज्य की नीति को खारिज कर दिया था, इसलिए केवल इसका सी आंसर है, ठीक है, फजल अली आयोग। तो जो हमारा क्वेश्चन फोर्टी फाइव है उसका केवल सी तीसरा आंसर है, ठीक है। फोर्टी सिक्स देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन और राज्य मानवाधिकार आयोग, स्टेट ह्यूमन राइट कमीशन के अध्यक्षों की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। सेकंड, एनएचआरसी और एसएचआरसी के अध्यक्षों को केवल भारत का राष्ट्रपति पद से हटा सकता है। उपयुक्त कथनों में से कौन से सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना तो दो। तो देखिए जो क्वेश्चन हमारा फोर्टी सिक्स है उसका आंसर बी है, यानी कि केवल दो सही था। देखिए नाइनटीन नाइन्टी थ्री में लागू हुए मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम में राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग और राज्य स्तर पर राज्य मानवाधिकार आयोग के गठन का प्रावधान है, ठीक है। तो यह राज्य मानवाधिकार आयोग संविधान के केवल राज्य सूची और समवर्ती सूची में सूचीबद्ध विषयों के संबंध में ही मानवाधिकार के उल्लंघनों की जांच कर सकता है, ठीक है। जो हमारा राज्य मानवाधिकार आयोग है वह केवल राज्य सूची और समवर्ती सूची के जो विषय होते हैं उसके संबंध में ही जांच कर सकता है मानवाधिकारों के उल्लंघन की, ठीक है। हालांकि यदि किसी ऐसे मामले की जांच राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग या किसी अन्य सांविधिक आयोग द्वारा पहले से की जा रही हो तो राज्य मानवाधिकार आयोग उस मामले की जांच नहीं करता है, ठीक है।
राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति संबंधित राज्य के राज्यपाल द्वारा की जाती है, ठीक है। जो राज्य मानवाधिकार आयोग होते हैं उनके सदस्यों या अध्यक्ष की नियुक्ति राज्यपाल करता है राज्य का, जबकि राष्ट्रीय मानवाधिकार मानवाधिकार आयोग के मामलों में उनकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। तो कथन एक सही नहीं है क्योंकि दोनों की नियुक्ति राष्ट्रपति नहीं करता है, राज्य वाले की राज्यपाल करता है और जो हमारा राष्ट्रीय उसकी राष्ट्रपति करता है। यदि सेकंड सही है कि यदि किसी राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है लेकिन उन्हें केवल राष्ट्रपति द्वारा ही पद से हटाया जा सकता है। तो दोनों जो हमारा एन एच आर सी और एस एच आर सी है उसको उनको केवल राष्ट्रपति पद से हटा सकता है, ठीक है। तो जो हमारा क्वेश्चन फोर्टी सिक्स है उसका हमारा आंसर था केवल बी, ठीक। और फोर्टी सेवन देखेंगे, आर्टिकल ट्वेंटी सिक्स के तहत धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता के का प्रयोग करने के लिए किसी धार्मिक संप्रदाय को निम्नलिखित में से कौन सी शर्तों को पूरा करना आवश्यक है? एक, विश्वासों की प्रणाली वाले व्यक्तियों का एक समूह होना, बी समान संगठन वाला एक समूह होना, सी समूह का एक विशिष्ट नाम होना, सॉरी तीन समूह का एक विशिष्ट नाम होना, चौथा समूह का अपना धार्मिक पाठ्य होना, पांच अलग सिद्धांत का उपदेश देने वाला एक नेता होना। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। एक केवल एक दो तीन, केवल तीन चार पाँच, केवल एक दो पाँच या एक दो तीन चार पाँच। तो हमारा जो क्वेश्चन फोर्टी सेवन है उसका आंसर हमारा ए है, यानी केवल एक दो तीन, ठीक है। उच्चतम न्यायालय ने निर्णय दिया कि एक धार्मिक संप्रदाय द्वारा तीन शर्तों को पूरा किया जाना आवश्यक है। मतलब कोई धार्मिक संप्रदाय है तो उसको तीन शर्तें पूरी करनी है। पहली है ऐसे व्यक्तियों का एक समूह होना चाहिए जिनके पास ऐसे विश्वासों की एक प्रणाली है जिसे वे अपने आध्यात्मिक कल्याण में सहायक मानते हों, ठीक है। उनके कुछ विश्वास होना चाहिए, इनका एक सामान्य संगठन होना चाहिए, ठीक है, उनका एक विशिष्ट औपचारिक नाम होना चाहिए। ये तीन चीज़ें तो होनी चाहिए, ठीक है। और चौथा था कि उनका धार्मिक पाठ हो ज़रूरी नहीं है, ठीक है, अलग सिद्धांत का उपदेश देने वाला एक नेता होना चाहिए, ये भी ज़रूरी नहीं है। तो सिर्फ एक दो तीन इसके आंसर हैं। तो क्वेश्चन फोर्टी सेवन का आंसर ए था। अब फोर्टी एट देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा या से भारत के संविधान के भाग चार ए के तहत मूल कर्तव्य है? पहला, वैज्ञानिक दृष्टिकोण और मानवतावाद का विकास करना। दूसरा, उद्योगों के प्रबंधन में कर्मकारों की भागीदारी को प्रोत्साहित करना। तीसरा, करों का भुगतान करना। चौथा, मतदान करना। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए केवल एक, बी केवल एक और दो, सी दो तीन चार और डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो फोर्टी एट है उसका आंसर ए है, मतलब वैज्ञानिक दृष्टिकोण और मानवतावाद का विकास हमारे मूल कर्तव्य में आता है। तो विकल्प एक भारतीय संविधान के भाग चार ए के वर्णित मूल कर्तव्य उसमें एक है, ठीक है। और जो सेकंड था वो था उद्योगों में प्रबंधन के कर्मकारों की भागीदारी को प्रोत्साहित करना। ये हमारे जो विकल्प दो है वो राज्य के नीति निदेशक तत्वों का एक भाग है, ठीक है।
स्वर्ण सिंह समिति ने सिफारिश की थी करों का भुगतान करने के कर्तव्य को मूल कर्तव्यों में शामिल किया जाना चाहिए, लेकिन इसे स्वीकार नहीं किया गया, इसलिए विकल्प तीन मूल कर्तव्यों में नहीं है। करों का भुगतान करना जो तीसरा विकल्प था वो इसमें नहीं है। चौथा, मतदान करना, मतदान करना मूल कर्तव्यों में शामिल नहीं है, इसलिए विकल्प चार भी सही नहीं है, तो केवल विकल्प एक सही उत्तर है। तो फोर्टी एट का हमारा केवल एक आंसर था। अब फोर्टी नाइन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व न्यायपालिका के विभिन्न निर्णयों द्वारा प्रतिपादित संविधान की मूल संरचना का एक भाग है? एक, संविधान का पंथनिरपेक्ष चरित्र, दो, दो विधायिका और कार्यपालिका के बीच शक्तियों का पृथक्करण, तीसरा समाजवादी राज्य, चौथा तर्क संगतता संगतता का सिद्धांत। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए केवल एक दो तीन, केवल दो तीन चार, केवल एक तीन चार या केवल एक दो चार। तो हमारा जो क्वेश्चन फोर्टी नाइन है उसका हमारा डी आंसर है एक दो चार, तीसरा नहीं था। तो देखिए संविधान की मूल संरचना का सिद्धांत उच्चतम न्यायालय द्वारा केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 के बाद में प्रतिपादित किया गया। न्यायपालिका के विभिन्न निर्णयों के आधार पर मूल संरचना में शामिल कुछ तत्व हैं। तो क्या है कि जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है उसने कहा था कि संविधान का एक मूल ढांचा है जिसको आप बदल नहीं सकते, ठीक है, चाहे कितना परिवर्तन करिए मूल ढांचे को नहीं बदलिए। और ये सिद्धांत केशवानंद भारती के बनाम केरल राज्य में आया था, ठीक है। तो इसमें उन्होंने क्या कहा था कि संविधान की सर्वोच्चता मूल ढांचे में आती है, ठीक है, संविधान का पंथ निरपेक्ष चरित्र जो हमें कथन एक में दिया था, राज्य व्यवस्था की संप्रभु लोकतांत्रिक और गणता गणतंत्रात्मक प्रकृति आती है, ठीक है, विधायिका न्यायपालिका और कार्यपालिका के बीच शक्तियों का पृथक्करण मूल ढांचे में आता है जो हमें कथन दो में दिया हुआ था, ठीक है, राष्ट्र की एकता और अखंडता, लोक कल्याणकारी राज विधि का शासन, संसदीय प्रणाली, न्याय तक प्रभावी पहुंच, तर्क संगतता का सिद्धांत, ये जो है ये हमारे आते हैं हमारे मूल ढांचे में, ठीक है। समाजवादी राज का सिद्धांत मूल संरचना में शामिल नहीं है, तो जो हमें तीसरा ऑप्शन दिया था समाजवादी राज, ठीक है, वो नहीं आता है मूल ढांचे में, ठीक है, एक दो चार हैं केवल, तो इसलिए हमारा डी आंसर था। तो फोर्टी नाइन का हमारा डी आंसर था। अब फिफ्टी देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा या से हित समूह और जन आंदोलन दोनों के लिए समान है? दोनों चुनावी प्रतिस्पर्धा में प्रत्यक्ष रूप से भाग लिए बिना राजनीति को प्रभावित करने का प्रयास करते हैं। दोनों का एक ढीला संगठन होता है जहां निर्णय अनौपचारिक और लचीला होता है। तीन, दोनों बड़े पैमाने पर स्वतः स्फूर्त जन भागीदारी पर निर्भर होते हैं। केवल नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। केवल एक, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या एक दो तीन। तो देखिए फिफ्टी का आंसर हमारा ए था, केवल एक। तो दबाव समूह ऐसे संगठन होते हैं जो सरकारी नीतियों को प्रभावित करने का प्रयास करते हैं, ठीक है। दबाव समूह प्रेशर ग्रुप्स क्या होते हैं जो मतलब सरकार पे थोड़ा प्रेशर डालते हैं, ठीक है, चीज़ों के लिए अगर कुछ गलत हो रही है। किंतु राजनीतिक दलों के विपरीत दबाव समूह का लक्ष्य राजनीतिक सत्ता को प्रत्यक्ष रूप से नियंत्रित या साझा करना नहीं होता है। इन संगठनों का निर्माण तब होता है जब एक समान उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए समान व्यवहारों, हितों, आकांक्षाओं या विचारों वाले लोग एकजुट होते हैं। सामूहिक कार्रवाई के कई स्वरूपों का वर्णन करने के लिए हम प्रायः जन आंदोलन शब्द सुनते हैं। नर्मदा बचाओ आंदोलन, सूचना के अधिकार के लिए आंदोलन, शराब विरोधी आंदोलन, महिला आंदोलन, पर्यावरण आंदोलन आदि जन आंदोलन के उदाहरण हैं।
किसी हित समूह के समान ही जन आंदोलन भी चुनावी प्रतिस्पर्धा में प्रत्यक्ष रूप से भाग लेने के बजाय राजनीति को प्रभावित करने का प्रयास करते हैं, किंतु हित समूह के विपरीत आंदोलनों का एक ढीला संगठन, लूज ऑर्गेनाइजेशन होता है। उनका निर्णय अधिक अनौपचारिक और लचीला होता है। हित समूह की तुलना में वे स्वतः स्फूर्त जनभागीदारी पर अधिक निर्भर करते हैं। तो देखिए इसका मतलब ये इनने पूछा था कि जैसे हित समूह होते हैं और जन आंदोलन होते हैं, दोनों में समान क्या है? तो समान चीज़ ये थी कि दोनों चुनावी प्रतिस्पर्धा में प्रत्यक्ष रूप से भाग लिए बिना राजनीति को प्रभावित करने का प्रयास करते हैं। मतलब वो डायरेक्ट पार्टिसिपेट नहीं करते राजनीति में, लेकिन उसको प्रभावित करने का प्रयास करते हैं। दोनों का ढीला संगठन होता है, हमें कथन दो में दिया था, ठीक है। तो हित समूह के विपरीत जो आंदोलन होते हैं, जैसे जितने महिला आंदोलन ये सब, तो इनका एक ढीला संगठन, लूज ऑर्गेनाइजेशन होता है। उनका निर्णय अधिक अनौपचारिक और लचीला होता है, ठीक है। और थर्ड में दिया था दोनों बड़े पैमाने पर स्वतः स्फूर्त भागीदारी पर निर्भर होते हैं। तो हित समूह की तुलना में जो हमारे होते हैं जन आंदोलन, वो क्या है, वे स्वतः स्फूर्त जन भागीदारी पर ज़्यादा निर्भर करते हैं। तो ये दोनों में डिफरेंस था, ठीक है। तो इसलिए ए आंसर सिर्फ ए उसमें समानता थी, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी का आंसर हमारा ए था। तो देखिए अभी पहला टेस्ट है तो हम टेन टेन करके देख रहे थे। जब नेक्स्ट टेस्ट हम सेकंड लगाएंगे तो हम थोड़े ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन करने लगेंगे जितने हमसे हो पाएंगे, ठीक है, एक बार में। तो बाकी काम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.